नमस्कार, स्वागत है आप सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। मैं रितेश कुमार, आज मैं आप सभी anganbadi बहनों को बताऊंगा कि पोषण ट्रैकर ऐप में आप अपना प्रोफाइल अपडेट खुद से कैसे करेंगी। तो जैसे कि आप सभी anganbadi बहनों को हमने पिछले अपडेट में बताया था, जो 10.5 का अपडेट आया था, जिसमें anganbadi सेविकाएं बिना ओटीपी के नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगी, इसके बारे में हमने आपको जानकारी दिया था। तो उसी 10.5 के अपडेट के साथ एक और अपडेट आया हुआ था, जैसे कि A W W profile update. तो A W W profile update क्या है, इसको कौन से anganbadi सेविकाएं भरेंगी, कितने वर्ष का जो एक्सपीरियंस है वो anganbadi सेविकाएं इसको भरेंगी, हायर एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको क्या डालना है, कैसे आपको प्रोफाइल अपडेट करना है, सभी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो आज की ये वीडियो सभी anganbadi बहनों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा, कैसे आपको प्रोफाइल अपडेट करना है और किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना है, इसी वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो आप सभी लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। हमारा ये वीडियो आप सभी को पसंद आए तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ जो नए व्यूअर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं उन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि प्रोफाइल अपडेट करने के लिए सबसे पहले हमको क्या करना है, ये जो थ्री डॉट का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पे राइट साइड के कोने में थ्री डॉट का ऑप्शन जो दिया गया है उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रोफाइल अपडेट का एक ऑप्शन 10.5 के साथ ही अपडेट आया हुआ है। तो इसी प्रोफाइल अपडेट वाले पे हमको क्लिक कर देना है। तो एक नया पेज आपके सामने खुल के आएगा। इसमें आपको क्या-क्या ज़रूरी जानकारी डालनी है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फर्स्ट में दिया गया है आधार संख्या। तो जो सेविकाएं पोषण ट्रैकर ऐप पे काम कर रही हैं उन सेविका का आधार संख्या यहाँ पे 12 डिजिट का जो आधार नंबर होता है उसको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे नाम ऑटोमेटिक ही ऐड हो चुका है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि कैलेंडर का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करके आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि जन्म का साल आपको सिलेक्ट करना है तो यहाँ पे देख सकते हैं कि 2003 दिया गया है। यहाँ से आपको जन्म का साल सिलेक्ट कर लेना है। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये जो जन्म का साल है वो पूरा जन्म का साल खुल के आ जाएगा। आपका किस साल में जन्म हुआ है वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो एरो वाला बटन आप लोग देख रहे हैं इस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप लोग जिस जिस मंथ में आपका जन्म हुआ है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ से आप अपना डेट सिलेक्ट कर सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि आप मेल हैं या फीमेल हैं, तो आपको यहाँ पे फीमेल सिलेक्ट कर देना है।
जैसे कि सेविका ही यहाँ पे अपना प्रोफाइल अपडेट कर रही है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे ईमेल आईडी पूछ रहा है, तो आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पे डाल देना है। ईमेल आईडी आपको कहाँ से मिलेगा, जैसे कि प्ले स्टोर जो आप लोग चलाती हैं अपने फ़ोन से, तो आपके फ़ोन में प्ले स्टोर होगा जहाँ से आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करती हैं। तो प्ले स्टोर में ही आपका जो ईमेल आईडी है वो लॉगिन हुआ रहता है, तो उसी ईमेल आईडी को आपको यहाँ पे डाल देना है। जैसे कि बी आर करके जो आपका ईमेल आईडी है वो यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे जो मोबाइल नंबर है वो ऑटोमेटिक ही सिलेक्ट रहेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, आप लोग यहाँ पे ध्यान से समझिएगा कि यहाँ पे कितने ईयर्स का दिया गया है, कितने ईयर्स की सेविकाएं यहाँ से अपना जो है कि वर्क एक्सपीरियंस डाल सकती हैं। जैसे कि यहाँ पे एरो वाले पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि सिर्फ और सिर्फ 12 ही ईयर्स तक का यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस बता रहा है। 12 ईयर्स के बाद की जो anganbadi सेविकाएं हैं उनका यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। तो आप लोग क्या कीजिएगा कि आप लोग अपने ऑफिस से संपर्क कीजिएगा कि 12 ईयर्स के बाद वाली सेविकाएं कैसे अपना प्रोफाइल अपडेट करेंगी। हालांकि इसका भी अपडेट होना चाहिए कि 12 ईयर्स के बाद की जो anganbadi सेविकाएं हैं वो अपना प्रोफाइल अपडेट कैसे करेंगी। तो 12 इयर्स के नीचे जो भी anganbadi सेविकाओं का वर्क, वर्क एक्सपीरियंस है वो अपना यहाँ से सेलेक्ट करके डाल सकती हैं। और उसके बाद फिर यहाँ पे है हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो आपका जो एजुकेशन है वो कितना है उसके लिए यहाँ पे जो एरो का निशान दिया गया है इस पे आपको क्लिक कर देना है। Primary education, secondary education, bachelor degree, master degree और डॉक्टरेट ऑफ हायर। तो यहाँ पे प्राइमरी एजुकेशन में वो anganbadi सेविकाएं भरेंगी जो anganbadi सेविकाएं 8वीं तक पढ़ी हैं, और सेकेंडरी एजुकेशन में वो anganbadi सेविकाएं इस सेकेंडरी एजुकेशन को सिलेक्ट करेंगी, जैसे कि जिनका 10वीं से लेके 12वीं तक का एजुकेशन प्राप्त हुआ है वो यहाँ से सेलेक्ट कर सकती हैं। उसके बाद जो बैचलर डिग्री, जिन सेविकाओं ने स्नातक तक की डिग्री प्राप्त की है वो सेविकाएं इस बैचलर डिग्री को सेलेक्ट करेंगी। और उसके बाद जिन सेविकाओं का मास्टर डिग्री है या फिर डॉक्टरेट ऑफ हायर डिग्री है वो यहाँ से अपना सेलेक्ट करेंगी। फिर उसके बाद देख सकते हैं कि आपके anganbadi सेंटर का नाम यहाँ पे दिया गया है, आपका जो anganbadi कोड है वो यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद सारा डिटेल्स भरने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप सबमिट कर दीजिएगा। तो देखिए मैं यहाँ पे आपको प्रोफाइल अपडेट करके नहीं दिखा रहा हूँ, वो इसलिए नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि जिस सेविका का मैं प्रोफाइल अपडेट करने जा रहा था उस सेविका का जो एक्सपीरियंस है वो 12 ईयर से एबव है, इसलिए मैं उनका प्रोफाइल अपडेट नहीं कर रहा हूँ। तो अगर इसके बाद कोई नया अपडेट आता है, जैसे कि 12 इयर्स के बाद वाली जो सेविका हैं उनका एक्सपीरियंस डालने के लिए कोई अपडेट आता है तो मैं इनका प्रोफाइल अपडेट करके सबमिट ज़रूर करूंगा। उम्मीद करता हूं आप सभी anganbadi बहनों को इस प्रोफाइल अपडेट के बारे में जानकारी अच्छी तरह से मिल गई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने anganbadi बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।